How to have the best year ever, ये साल kamaal ka kaise ho. देखो यार, वैसे तो जनवरी काफी बीत गया है, you know, पाँच सात परसेंट तो ये साल ओवर भी हो चुका है, तो एक तरह से ये नया साल तो नहीं है, लेकिन अभी भी बहुत सारा साल बाकी है। अब आपने इस साल की शुरुआत देख ली है, हो सकता है आपने साल के शुरू में कुछ रेजोल्यूशंस किए हों, और अब क्योंकि जनवरी खत्म होने आ रहा है, 18 जनवरी तक एक रिसर्च आई है कि 18 जनवरी तक लोग सारे रेजोल्यूशंस, अ, गिव अप कर देते हैं, सब छोड़ देते हैं। जो उन्होंने सोचा इस साल में हम ये करेंगे, वो करेंगे, वो करेंगे, सब छोड़ देते हैं। तो इसलिए मैं जानबूझ के ये वीडियो अभी लगा रहा हूँ towards the end of January की भैया साल अभी बहुत बाकी है और ये न्यू ईयर रेजोल्यूशन वाला चक्कर मत छोड़ो। आप ये सोचो कि ये पूरा साल मुझे अपना बेस्ट साल कैसे बनाना है लाइफ का, ये सोचो लाइफ का बेस्ट साल कैसे बनेगा ये साल, और वो कैसे होगा वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। फर्स्ट चीज दोस्तों, you have to be very precise. मतलब एक, एक तरीके से बोलो कि ये साल किस तरीके का है, किस लिए है ये साल, राइट। इस साल this is the year of what. जैसे मैं कह सकता हूँ कि मेरे लिए 2022 ना, it is the year of health for me, ठीक है। It is also the year of balance for me. मुझे काम और हेल्थ का बैलेंस करना है। काम मेरा है, मेरा ये यूट्यूब, मेरे न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स, मेरी राइटिंग, शायद मैं कोई शो लिख रहा हूँ या बुक लिख रहा हूँ, राइट, मेरा फैमिली के साथ टाइम, तो इन सब चीज़ों का बैलेंस का साल है ये। वो इसलिए कि मैंने बहुत साल लग लग के लिखा है, मतलब बहुत पागलों की तरह काम किया है, एंड I feel कहीं ना कहीं मेरी हेल्थ का बैलेंस आउट हुआ था, कहीं ना कहीं मेरी, अ, फैमिली लाइफ का बैलेंस आउट हो रहा था, उतना टाइम नहीं मैं दे पा रहा था। तो मेरे लिए 2022 वो है, you know, अ, 2022 में मेरे बच्चे कॉलेज चले जाएंगे एक्चुअली, तो अभी आधा साल वो मेरे साथ है, उसके बाद सेकंड हाफ में शायद हॉस्टल वगैरह में चले जाएंगे। तो एक तरह से I want to be there for them more, right. जब बच्चे कॉलेज चले जाएंगे उसके बाद मेरी लाइफ कैसी होगी, you know, उस चीज़ का बैलेंस बनाना मेरे को बहुत ज़रूरी है, हेल्थ बहुत ज़रूरी है। तो अगर मैं वो सब नहीं सोचूंगा और ये बोलूँगा राइटिंग राइटिंग राइटिंग, तो वो गलत हो जाएगा। तो एक तरह से पहले आप सोच लो कि ये साल में आप क्या चाहते हो, क्या बदले। हो सकता है आप बोलो इस साल में मैं चाहता हूँ कि मैं पढ़ाई में बहुत आगे चला जाऊँ। हो सकता है आप बोलो इस साल में मेरा एंट्रेंस एग्जाम है, इतनी स्पेसिफिक बात हो जाए। हो सकता है आप सोचो कि इस साल के एंड तक मुझे अपनी नौकरी चेंज करनी है। हो सकता है आप बोलो इस साल के एंड तक मुझे शादी करनी है। हो सकता है आप सोचो इस साल के एंड तक मुझे डिसाइड करना है कि मेरे को किससे शादी करनी है, शादी करनी नहीं है लेकिन पार्टनर ढूंढना है। कुछ भी हो सकता है। तो ये आप जब तक ये नहीं सोचोगे कि ये साल किस बारे में होगा, अगर आपकी लाइफ की स्टोरी लिखी जाती तो ये साल जब आता तो इस चैप्टर में क्या आता कि आपने क्या किया, आप क्या चाहते हो, क्या हो, you know exactly. जब तक आपको वो नहीं पता होगा तो आप उस दिशा में जाओगे नहीं। और प्लीज ये साल इंस्टाग्राम देखते देखते या फालतू के वीडियो देखते देखते या I don't know Netflix और ये देख देख के चार चार घंटे और, अ, मतलब बेसिकली टाइम बर्बाद करके मत बिता देना, वीडियो गेम्स खेल के मत बिता देना, गंद खा के मत बिता देना। Please don't make this year a फटीचर year. एक मेरा वीडियो है don't live फटीचर लाइफ, बहुत लोगों ने देखा है, आपने लाखों लोगों ने देखा है, आप, आप भी देख लो। तो या you decide.
ये साल किसके लिए है यार? ये साल सेहत पे ध्यान देना है, नौकरी पे ध्यान देना है, रिलेशनशिप पे ध्यान देना है, इनमें से दो पे ध्यान देना है, तीनों पे देना है, कैसे देना है? करियर, हेल्थ, रिलेशनशिप्स मैं हमेशा से कहता हूँ लाइफ के टेबल के ये तीन टांगे हैं, इन तीनों को संभाल के रखना होता है, तभी लाइफ अच्छी चलती है, तभी खुश रहता है आदमी। तो पहली बात तो ये। तो अगर आप बोलो यार इस साल पैसा बनाना है, ठीक है, कितना पैसा बनाना है? एक लाख रुपया और बचा होना चाहिए आपके पास इस साल के हाथ तक, पांच लाख, दस लाख, बीस लाख, कितना, राइट? पैसा इन्वेस्ट करना है कि नहीं करना है, और कितना करना है? थोड़ा प्रिसीजन, पैसे में तो प्रिसीजन लाना बड़ा आसान है कि भैया मुझे पाँच लाख बनाने हैं इस साल, या दस लाख बनाने हैं, या मेरी सैलरी पच्चीस हज़ार है, मुझको तीस हज़ार की सैलरी तक पहुंचना है, जो भी है वो एक प्रिसाइज गोल होना चाहिए, ठीक है। और दूसरी बात यह कि measure progress from the beginning, measure करो, नापो उस चीज़ को, जो चीज़ आप अपनी लाइफ में बदलना चाहते हो उसको नापना शुरू करो। एक बहुत अच्छा कोटेशन है, what gets measured gets managed. जो चीज़ आप नापते हो वही संभलती है। आप नापोगे नहीं ना, चीज़ नहीं समझेगी। आप कई बार देख लो, जब आप वेइंग मशीन पे रेगुलरली चढ़ते हो तो आपका वेट कंट्रोल में रहता है, और जब भी आपका वेट बढ़ गया होता है, आप याद करो आपने वेइंग मशीन पे चढ़ना छोड़ दिया था। सिर्फ चढ़ने से आदमी कंट्रोल में रह लेता है, because what get measured gets managed. जो नापा जाता है वो संभल जाता है, राइट? तो नापो आपका करियर कैसे जा रहा है, नापो, हर चीज को नापो। और कई चीजें नापना आसान नहीं होता, जैसे रिलेशनशिप, भैया रिलेशनशिप कैसे नापे? अपने आप को स्कोर दो। आपकी लाइफ में जो रिलेशनशिप है, आपकी जो मे बी your girlfriend और बॉयफ्रेंड, कि भाई दस में से हम हमारा रिलेशनशिप कितना अच्छा भी, is it eight और nine, that's okay, that's very good, you don't have to then worry so much. But if it's two और थ्री, और you don't have a relationship which is like a one और zero and you really want one, then उस पर काम करना है, राइट? कैसे काम करना है? लायक बनो यार, ऐसे बनो कि लोग आपके पास खींचे चले आए। So make this year about that. ये नहीं कि इस साल लड़की पटानी है, ऐसे नहीं होता है। आप बोलो इस साल इस लायक बनना है, इतना काबिल बनना है कि मतलब बहुत लोग मुझे डेट करना चाहते हैं, और वो काबिल बनने के लिए क्या करना है? हेल्थ बनानी है, पैसे बनाने हैं, मेक मसल्स मेक मनी। पहले भी मेरा एक और वीडियो है, वो देख सकते हो आप, right? So that's why you have to start measuring कितनी हेल्थ बनानी है, कितने पैसे बनाने हैं, वो सब करना है, राइट? आप ये भी कह सकते हो इस साल यार मुझे बेटर फादर बनना है। जैसे मैंने बोला कि मैं अगर काम ही करता रह जाऊंगा, छह महीने में बच्चे कॉलेज चले जाएंगे, तो I think I should give them more time, not just have fun with them, उनको समझना, उनको लाइफ में बदलाव आ रहे हैं, लड़के मेरे बड़े हो रहे हैं, मर्द बन रहे हैं, थोड़ा मोटिवेट उन्हें भी करूं भाई, है कि नहीं?
या आप बोल सकते हो कि मैं अच्छा फ्रेंड बनूं। कई फ्रेंड से मैं इतना मिला नहीं हूँ। I am really looking forward. जब मेरे बच्चे, ऑब्वियसली मुझे दुख होगा जब वो कॉलेज चले जाएंगे, लेकिन टाइम भी मिलेगा मुझे अपने फ्रेंड से मिलने का, उनसे फिर से रिकनेक्ट करने का। I am really looking forward to that. That will be second half of this year. You know, अपने रिश्ते, अपने पेरेंट्स के साथ आपका रिश्ता हो सकता है आपने इतना टाइम ना दे पाए हो, आप दूसरे शहर में रह रहे हो, कोरोना की वजह से लोग मिल नहीं पा रहे थे। हो सकता है आप बोलो 2022 में मेरे को ये करना ही है, मेरे को अपना एक फैमिली हॉलीडे क्रिएट करना है जिसमें मेरी सारी फैमिली के लोग आएंगे, 15 लोग आएंगे, सारा टब्बर आएगा। टब्बर in Punjabi means people can explain in comments below, but yeah basically पूरा खानदान आएगा, राइट? सो डोंट जस्ट से कि यार मुझे रिश्ते ठीक करने हैं, I want to be better at relationships. थोड़ा डिफाइन करो, कैसे करोगे, हाउ? कि यार मेरे को महीने में एक बार अपने पेरेंट्स से मिलना है 2 दिन के लिए, या मेरे को मम्मी को 3 बार हफ्ते में कॉल करना है, या जो भी है, मतलब I mean make it precise, make it, measure it, नापो और संभालो, measure and manage, right? Do that. So that is a way you can live this year to make it your best year. अगर आप ये सब करने लग जाओगे ना, आप सून रियलाइज करोगे यार ये तो मेरे साल का बना तो बेस्ट साल हो गया। Just by measuring, managing, being clear कि यार ये साल किस बारे में होना है, और उसकी, उसको अपने जहन में रखना हमेशा, उसकी अवेयरनेस रखना हमेशा, एंड या ऑफ कोर्स अपने स्टूपिड से फोन पे घंटों नहीं बर्बाद करने। It's, it's like basically you want to destroy your life, you get addicted to the phone. It's the most easiest way to destroy your life. कोई बड़ी बात नहीं कर रहे आप, uh, you know, stop, stop it, just, just stop spending too much time on Instagram और ट्विटर और Facebook. Even on YouTube, watch sensible things. YouTube पे कमाल की नॉलेज है यार, दुनिया की बेस्ट नॉलेज यूट्यूब पे अवेलेबल है, वो देख नहीं रहे हो। यू नो, सविता भाभी को यू नो बिकिनी पहन के रोटियां बनाते देख रहे हो, हैं ऐसे वीडियो, ऐसे स्टूपिड लोग देखते हैं करोड़ों। आप भी हो गए शायद। मत देख यार, कुछ नहीं है इसमें। क्या करूं मैं, मैं भी लगवा लूं लड़कियों के पार्ट्स ताकि तुम ज्यादा देखो मेरे को। क्या है, तुम इसे बायोलॉजिकल अर्ज से नहीं निकल पा रहे। जो अर्ज एक छिपकली में होती है, एक बंदर में होती है, वही तो मेरे को नहीं आ, आगे बढ़ने दे रही लाइफ में। तो ये क्या बकवास है, राइट? सो ये ऐसे करो। Now at the same time पूरा साल ये नहीं कि काम ही करते रहना है, खुश भी तो रहना है, मजे भी तो करने हैं। So do something that makes you happy every day, but कोई ऐसी चीज करो जो आपको रोज खुशी दे, बट लेकिन वो ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए जो आपके लिए लॉन्ग टर्म में हानिकारक हो। अब आप बोलो यार मुझे तो आइसक्रीम में खुशी मिलती है, मैं रोज आइसक्रीम खाऊंगा। नहीं यार, हानिकारक है। हफ्ते में एक बार हानिकारक शायद नहीं है, डिपेंड्स आपके क्या गोल्स हैं हेल्थ के। जो लोग बहुत जबरदस्त हेल्थ का ध्यान रखते हैं उनके लिए महीने में एक बार काफी होती है, शायद मोस्ट लोगों के लिए हफ्ते में एक बार काफी होती है। रोज काफी is not good, right? So if you, but if this something else, like आपको एक कप कॉफी अच्छा लगता है, okay fine, you can have a good cup of coffee, do something you enjoy. If you like some music, you like listening to podcast, आपको मेरे वीडियो देखना अच्छा लगता है, ठीक है, छोटे से हैं, कुछ सीखने को मिल रहा है, ठीक है। समथिंग दैट इज प्रोडक्टिव तो बेस्ट है। If you can find 3-4 things in life ना, जो आप इंजॉय भी करते हो लेकिन जो आपको आगे भी लेके जाती है। तीन चार चीज़ें सिर्फ लाइफ में जो आप इंजॉय भी करते हो और आपको ज़िंदगी में फ़ायदा भी देती हैं, आप कहाँ से कहाँ पहुँच जाओगे, वो चीज़ें ढूंढ लो, फिर लाइफ अच्छी बीतेगी, क्योंकि आप अच्छे मज़ा भी आ रहा है और प्रोग्रेस भी हो रही है, मज़ा भी आ रहा है, तरक्की भी हो रही है, right? But do something that you enjoy every day also and try to find it productive, at least harmful ना हो, ठीक है ना? मतलब चलो हर चीज़ काम हर वक्त काम नहीं हो सकता, और अच्छे से नींद पूरी करो, दैट आई वुड से। ये नहीं कि आराम मत करो, बट आराम करो तो फिर पूरा आराम करो, सो जाओ फिर अच्छे से सो। That's very important for health, by the way. Sleep is very important. So yeah, that's just so. बस इतना ही करना है यार। बोलो कमेंट्स में ये साल आपके लिए किस चीज़ का साल, 2022 क्या है साल, आप क्या चाहते हो आपकी लाइफ की स्टोरी जब लिखी जाए तो 2022 में आप क्या चाहते हो, year of what, year of what? अगर तीन चार वर्ड्स में ये व्हाट का आंसर देना है तो 2022 is year of what for you, please tell in the comments below. Like करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, घंटी शंटी दबाओ, you know यूट्यूब को बताओ भैया ये भैया अच्छे वीडियो बना रहे हैं, तभी तो यूट्यूब औरों को दिखाएगा। Thank you for watching guys, really take care.